सरकार ने इंद्रा आवास योजना बनाई है ताकि गरीब लोगों को पक्का मकान मिल सके प्रन्तु बहुत ही अफसोस की बात है कि वदोही जिला के छत्र साफ पुरगाओं में कनक लता सहित अभी तक 35 लोगों का बीपेल सुची में नाम होते हुए भी उनको अवास अभी तक लहीं बन पाया मैं कैसा देभी यह मेरा समधा है आपके का समस्य अब आए समिशा यह है वह दिदी कि हम अवास चाहिए थे परधान से आसाल भरे से कहे हैं कि महारा आदमी बहुत बिमार रहता है और कवनों बनी मजूर कई के लेके आवत हैं तब भीजत बरसात में कहां धरी का करी कैसे करी हमरे समझ मिनाई आप कुल केतना लोग हैं जेके आवास का समस्य अब आए 35 लोग है का समस्य अब आए समय से हमा बहुत खराब बदे दि रहाई के आदना है आमे महुआतर है असार साहूंं में यह कोंए वह रॉप खुला बचाई क quy भाषिर में रस जाईके श्याया इसलमें बाहुत भारां जिए हमिने हा जजाई कर वारे समस्य तक की यhख्या वास मिल जाई परधान की हाँ बहुत हम सभी कोसिस करता है लेकिन साल भरे सो यह इंतिजार करत करत इतना समय बीत गया कौना आवग संभावना नहीं देखाता है मैं चाहते हूँ कि इन लोगों का जल्द से जल्द आवास बने क्योंकि ए लोग बहुत ही गरीब है मैं वीडियो देखने वाले सभी दर्सकों से अपील करना चाहते हूँ कि ग्यानपुर बलाग के वीडियो जिनका मुबाइल नमबर है 94, 54, 46, 28 पर काल कर दबाव बनाए और हमारी मदद करें मैं किसा देभी उत्तर परदेश से इंडिया अनहड के लिए